क्या आपने कभी सोचा है कि आप भी ट्रेडिंग के ज़रिए अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन को सुधार सकते हैं? आज आप बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स ये सब देखते होंगे और बहुत सारे लोगों से सुनते होंगे कि ट्रेडिंग में लॉस हो गया। उसके बाद वो बोलते हैं कि ट्रेडिंग बहुत बेकार चीज़ है, ट्रेडिंग से कभी पैसा नहीं बनता। अरे भाई, ट्रेडिंग से पैसा बनता है, बट आप बिना कुछ सीखे जब फील्ड में उतरोगे तो एक्सीडेंट तो होगा ही ना। इसलिए लोगों को एजुकेट करने और ये परसेप्शन हटाने के लिए कि ट्रेडिंग में पैसा नहीं बनता है, मैंने ये वीडियो बनाया है trading for beginners. आपको इस वीडियो में मिलेगा ट्रेडिंग के असली फंडे बिना कॉम्प्लिकेशंस के। आप ये वीडियो को पूरी तरह से सही से देखोगे तो मैं ये कंफर्म बोल सकता हूँ कि आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट जो टॉपिक है जो हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है वो है टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस के अंदर हम लोग पांच चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे और उससे समझेंगे कि उनका यूज़ हम बिना कॉम्प्लिकेशंस के साथ कैसे कर सकते हैं। स्टेजेस ऑफ द मार्केट में ये चार फेज़ आते हैं। पहला है एक्यूमुलेशन फेज़, सेकंड है एडवांसिंग फेज़, थर्ड है डिस्ट्रीब्यूशन फेज़ और फोर्थ है डिक्लाइनिंग फेज़। आप ये चार्ट जो मैंने बना रखा है आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पे मार्केट एक रेंज में चल रहा है। उसके बाद मार्केट इस रेंज को तोड़ता है, उसके बाद मार्केट अप ट्रेंड हो जाता है, फिर मार्केट एक रेंज में आता है और फिर मार्केट उस रेंज को नीचे की ओर ब्रेकडाउन करता है और फिर वापस डिक्लाइनिंग फेज में आ जाता है। तो इससे क्या पता चलता है कि मार्केट हमेशा एक फेज़ में चलता है, मार्केट कहीं से भी कभी भी ऊपर नीचे नहीं हो जाता है, हमेशा एक फेज में चलता है। तो आइए एक एक करके जानते हैं कि accumulation phase, advancing phase, distribution phase और डिक्लाइनिंग फेज क्या है। तो एक्यूमुलेशन फेज नाम से ही पता चल रहा है कि जब मार्केट के प्राइसेस एक्यूमुलेट करे एक लेवल में, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, मान लो मार्केट यहाँ से गया, ऊपर गया, फिर वहाँ पे रेसिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे आया, एक सपोर्ट बनाया, फिर वापस उसी रेसिस्टेंस से फिर नीचे आया और उसी सपोर्ट पे सपोर्ट लिया। ये चीज़ें थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती हैं, तो आपको इससे टेंशन नहीं लेना है। आप यहाँ क्या कर सकते हो कि आप यहाँ पे रेक्टेंगल भी ऐसे बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको ऐसे, तो ऐसे मार्केट में आपको क्या करना है, आपको ऐसे रेक्टेंगल्स बना लेना है और मार्केट को देखना है कि यहाँ पे एक मार्केट गया, रेसिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे आया, फिर वापस दूसरी बार इस लेवल को, ये रेसिस्टेंस को तोड़ नहीं पाया और वहीं से बार बार वापस नीचे आ रहा है, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, ऊपर रेसिस्टेंस ले रहा है। इसको कहते हैं हम एक्यूमुलेशन फेज। मतलब मार्केट एक ही दायरे में घूम रहा है बहुत टाइम से, और ये जो टाइम होता है इसमें सेलर्स पैसा कमाते हैं, इसमें ऑप्शन बायर लॉस करते हैं। और अगर आप लॉस करते हो तो आप लोग भी इसी में ट्रेडिंग करते होगे और यहाँ पे फंस जाते होगे। आपको लगता होगा कि मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट दे देगा, इस बार गया वापस आ गया, यहाँ पे मतलब रेसिस्टेंस है, इसको ब्रेकआउट दे देगा तो मैं यहाँ पे ट्रेड ले लूँगा, तो ये गलत है।
मार्केट का एक फ़ेज़ होता है, मार्केट डेटा देखता है और डेटा के हिसाब से चलता है। तो आपको ऑप्शन चेन डेटा देखना है जब आप ऐसे मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हो। आपको देखना है कि अगर मान लो मार्केट यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट बनाया है और मान लो कि अभी बीस हज़ार चार सौ है, मार्केट अगर बीस हज़ार चार सौ पे है और बीस हज़ार चार सौ का अच्छा सपोर्ट लिया है और डेटा भी मेरा सपोर्टिव है और बीस हज़ार पाँच सौ वाले जो कॉल राइटर्स हैं वो हट रहे हैं, इसका मतलब मुझे क्या करना है, यहाँ पे ट्रेड लेना है। जब इसको ब्रेक करेगा, मतलब मुझे यहाँ पे एक्युमुलेशन फेज़ को जब ब्रेकआउट करेगा तो उसके लिए मुझे डेटा का भी सपोर्ट लेना पड़ेगा। मुझे डेटा देखना पड़ेगा, ऑप्शन चेन देखना पड़ेगा कि ऑप्शन चेन क्या कह रहा है कि कॉल राइटर्स हट रहे हैं कि नहीं, क्योंकि जब तक क्योंकि जब तक बड़े प्लेयर्स हटेंगे नहीं तब तक एक्युमुलेशन फेज एडवांसिंग फेज में नहीं जाएगा। तो आइए जानते हैं अब एडवांसिंग फेज क्या होता है। तो एडवांसिंग फेज आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है एडवांसिंग फेज। जब market higher high higher low बनाए तब उसे हम एडवांसिंग फेज कहते हैं। अब ये कब बनता है? जब एक्युमुलेशन फेज का ब्रेकआउट हो जाता है तब एडवांसिंग फेज हमें देखने को मिलता है। और इस मार्केट में ऑप्शन बायर सबसे ज़्यादा पैसा बनाते हैं, ऑप्शन सेलर्स उतना पैसा नहीं बना पाते, वो भी बाइंग ही करने लगते हैं। क्योंकि ये जो मार्केट होता है ना, ये बहुत बढ़िया पैसा देता है और यही मार्केट का आपको वेट करना है। आपको क्या करना है, एज ए ऑप्शन बायर आपको एक्युमुलेशन फेज में बाइंग ही नहीं करनी है, आपको एडवांसिंग फेज और डिक्लाइनिंग फेज में केवल करना है। डिक्लाइनिंग फेज के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी मैं एडवांसिंग फेज के बारे में आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है। जैसे ही आप देखो कि हायर हाई हायर लो बना रहा है, अगर एक हायर हाई बनाता है और दूसरा हायर हाई को तोड़ता है, मतलब ये जो लेवल है इस लेवल को तोड़ता है और फिर नया हायर हाई बनाता है, इसका मतलब समझो आप कि मार्केट एक्युमुलेशन फेज से हट गया है, एडवांसिंग फेज में जा चुका है। अब मैं यहाँ पे ऑप्शन बायर बन सकता हूँ और अच्छे क्वांटिटी में बाइंग कर सकता हूँ। अब आता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज, मतलब क्या हुआ कि ऑप्शन सेलर्स यहाँ पैसा कमाए, फिर ऑप्शन बायर यहाँ पे पैसा कमाए, फिर ये ऑप्शन बायर कहीं तो बुक करेंगे ना। अब आप क्या करोगे, आप और हम क्या करते हैं, आप और हम क्या करते हैं कि हम रिटेलर्स हैं, कम पैसे होते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम 10 पॉइंट 15 पॉइंट 50 पॉइंट लेकर के निकल जाते हैं। पर जो बड़े प्लेयर्स होते हैं वो एडवांसिंग फेज के लास्ट तक जाते हैं, तब तक जाते हैं जब तक डिस्ट्रीब्यूशन फेज नहीं आ जाता है। मतलब मार्केट फिर से एक दायरे में आ जाए और यहाँ पे एकुमुलेट करे, इसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज। ये थर्ड फेज होता है। तो इसमें मार्केट एक रेंज में, एक ही रेंज में घूमता है, जैसे एकुमुलेशन फेज में था वैसे। लेकिन एक्युमुलेशन फेज फर्स्ट स्टेज होता है और इसमें मार्केट ब्रेकआउट होने का ज़्यादा चांसेस होता है। और डिस्ट्रीब्यूशन फेज में क्या होता है, मार्केट ब्रेकडाउन होने का ज़्यादा चांसेस होता है। तो यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे आपको क्या करना है, इसमें इसमें भी आपको वैसे ही करना है जैसे मैंने एक्युमुलेशन फेज में बताया था आपको कि डेटा देखना है, आपको ऑप्शन चेन का डेटा देखना है कि बीस हज़ार सात सौ पचास पे है तो बीस हज़ार सात सौ वाले पुट राइटर्स जो हैं वो हट रहे हैं कि नहीं, आपको ये देखना है। आपको अगर यहाँ पता चल जाएगा कि पुट राइटर हट रहे हैं, मतलब आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। और उसके बाद आता है लास्ट डिक्लाइनिंग फेज। ये मार्केट का सबसे बढ़िया फेज होता है।
इसमें options बायर्स भर भर के पैसा कमाते हैं, क्योंकि बाइंग बहुत स्लो होती है, डिक्लाइनिंग बहुत फास्ट होती है, सेलिंग जो होती है बहुत फास्ट होती है। तो यहाँ पे अगर आप ट्रेड लेते हो तो आप लगभग, आप अगर बाइंग में एडवांसिंग फेज में अगर आप एक घंटे में प्रॉफिट बनाते हो तो यहाँ पे दस मिनट में प्रॉफिट बनाओगे आप, क्योंकि डिक्लाइनिंग बहुत फास्ट होती है। तो ये होता है डिक्लाइनिंग फेज, जहाँ पे मार्केट डिस्ट्रीब्यूशन फेज के बाद लास्ट फेज, जहाँ पे मार्केट वापस नीचे की ओर गिरने लगती है। सपोर्ट कहाँ लेती है? सपोर्ट एकोमुलेशन फेज पे लेगी या फिर लेगी एडवांसिंग फेज के सपोर्ट पे, क्योंकि ये जो रेसिस्टेंस था उसको सपोर्ट बना लिया है तो वहाँ पे सपोर्ट लेकर के वापस मार्केट अप ट्रेंड में जा सकती है। तो डिक्लाइनिंग फेज ये होता है, ये फोर्थ फेज होता है, लास्ट फेज। तो ये है स्टेजेस ऑफ द मार्केट्स, आपको समझ में आए होंगे। स्टार्ट करने से पहले हम सपोर्ट और रेसिस्टेंस के फंडामेंटल कॉन्सेप्ट को समझते हैं। सपोर्ट और रेसिस्टेंस एक टेक्निकल एनालिसिस टेक्निक है जिसका यूज़ हम प्राइस लेवल्स के लिए करते हैं, जिससे मार्केट में एसेट्स के प्राइस किस डायरेक्शन में चेंज होने की पॉसिबिलिटी है ये पता करते हैं। जैसे सपोर्ट एक ऐसा प्राइस लेवल होता है जो मार्केट के प्राइस डाउन होने से रोकता है और बढ़ने में हेल्प करता है, जबकि रेसिस्टेंस एक ऐसा प्राइस लेवल होता है जो मार्केट के प्राइसेस को इंक्रीज होने से रोकता है। तो बहुत सारे लोग हैं जो ट्रेडिंग तो करते हैं बट सपोर्ट रेसिस्टेंस लगाना कैसे है, फाइंड कैसे करना है, ये नहीं जानते हैं। तो आइए समझते हैं कि सपोर्ट और रेसिस्टेंस कैसे लगाते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि रेसिस्टेंस फाइंड कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं चार्ट को पूरा क्लीन रखूँगा, मेरे चार्ट पे कोई लाइंस नहीं चाहिए शुरू में, कोई इंडिकेटर्स नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, कोई वॉल्यूम कुछ नहीं चाहिए। सबसे पहले मैं देखो चार्ट क्या कहना चाहता हूँ। तो चार्ट यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर मुझे यहाँ पे रेसिस्टेंस फाइंड करना तो मैं कैसे करूँगा? मैं सबसे पहले देखूँगा एक जो लेवल है वहाँ पे मार्केट कितनी बार जा रहा है और वापस रिटर्न हो रहा है वहाँ से, ये देखूँगा सबसे पहले। तो यहाँ पे आपको ऐसा कौन सा लेवल लग रहा है जहाँ से आप देख सकते हो कि मार्केट वहाँ पर जा रहा है फिर वहाँ से गिर जा रहा है, वो कौन सा लेवल आपको यहाँ पे लग रहा है? तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो ये लेवल है, ये आपका जो लेवल है, यहाँ पे मार्केट पहला बार आया गिर गया, फिर दूसरे बार गया फिर वापस गिर गया, तीसरे बार गया फिर वापस गिर गया, ये चौथे बार गया फिर वापस गिर गया। इसका मतलब है कि ये जो लेवल है ये बहुत बढ़िया रेसिस्टेंस है। ये पहला बार जो गिरा ना, उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक लेवल लगा दूंगा। जब मार्केट दोबारा यहाँ पे आएगा तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एग्जिट कर जाऊँगा ट्रेड से। अगर मैंने अगर मैंने सपोर्ट पे बाई किया है किसी चीज़ को तो मैं यहाँ पे रेसिस्टेंस पर एग्जिट कर जाऊँगा, क्योंकि पहले जो है मार्केट यहाँ से गिर चुका है, ये रेसिस्टेंस हो चुका है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से एग्जिट हो जाऊँगा। दोबारा जब मार्केट यहाँ आ जाएगा तो फिर वापस यहाँ पे जाएगा मार्केट, फिर वहाँ से एग्जिट हो जाऊँगा। मतलब यहाँ पे मैं ट्रेड नहीं लूँगा, मैं ये नहीं सोचूंगा कि मार्केट यहाँ पे तोड़ देगा, ब्रेकआउट करेगा, मुझे ट्रेड लेना। ब्रेकआउट के बाद तुरंत ट्रेड नहीं लेना आपको।
ब्रेकआउट के बाद आपको वेट करना है कि ब्रेकआउट दे, उसके बाद वापस आए, सपोर्ट बनाए, फिर जा कर के आप ट्रेड लोगे जब रेसिस्टेंस सपोर्ट बन जाएगा तब। ठीक है, तो ऐसे फाइंड करते हैं रेसिस्टेंस। अब मुझे सपोर्ट फाइंड करना है जैसे, तो मैं क्या करूँगा, मैं वही जैसे रेसिस्टेंस पे देखा था मैंने कि कहाँ से प्राइस रिवर्स हो रहा है, अब मैं देखूँगा कौन सा वो सपोर्ट लेवल है जहाँ से प्राइस रिवर्स हो रहा है बार बार। मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे लगा दूँगा ये लेवल। ये लेवल आप देख रहे होगे, यहाँ से बार बार मार्केट वापस जा रहा है। पहला आया वापस गया, दूसरी बार आया वापस गया, तीसरी बार फिर आया फिर वापस गया। ठीक है, तो ये बढ़िया सपोर्ट लेवल है। तो ये जो है ये सपोर्ट और रेसिस्टेंस ऐसे लगाते हैं। तो आइए अब ये समझते हैं कि हम कैसे सपोर्ट और रेसिस्टेंस लेवल्स का यूज करते हैं ट्रेडिंग में। तो जब मार्केट प्राइस सपोर्ट लेवल्स तक पहुंचता है तो एक पोटेंशियल बाइंग अपॉर्चुनिटी बन जाता है। ऐसे टाइम पर ट्रेडर्स अपने बाय ऑर्डर्स प्लेस कर सकते हैं क्योंकि एक्सपेक्टेशन होते हैं कि प्राइस फिर से इंक्रीज होगा। वैसे ही जब मार्केट प्राइस रेसिस्टेंस लेवल्स तक पहुंचता है तो ये एक पोटेंशियल सेलिंग अपॉर्चुनिटी बन जाता है। ऐसे टाइम पर ट्रेडर्स अपने सेल ऑर्डर प्लेस करते हैं क्योंकि एक्सपेक्टेशन होता है कि प्राइस फिर से गिरेगा। लेकिन याद रखें, सपोर्ट और रेसिस्टेंस लेवल्स कोई गारंटी नहीं देते हैं कि प्राइस वहाँ से रिवर्स ही होगा। मार्केट कभी भी अनप्रेडिक्टेबल हो सकती है, इसलिए रिस्क मैनेजमेंट का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। intraday trading में कैंडल स्टिक पैटर्न काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये पैटर्न हमें मार्केट के ट्रेंड और प्राइस मूवमेंट को समझने में हेल्प करता है। तो ये रहा वो कैंडल स्टिक पैटर्न। इस कैंडल स्टिक पैटर्न का नाम है स्विंग लो इंगल्फिंग कैंडल। इस कैंडल स्टिक पैटर्न में क्या होता है कि आपका जो पहला कैंडल होगा वो स्मॉल होगा और जो दूसरा कैंडल होगा, इसके जो नेक्स्ट वाला कैंडल होगा वो इससे बड़ा होगा। मतलब जो पहला कैंडल होगा उस कैंडल को अगले वाले कैंडल ने पूरी तरह से इंगल्फ किए हुए रहेगा, तब ये कैंडल कहलाएगा स्विंग लो इंगल्फिंग कैंडल। अगर मान लो कोई सपोर्ट है नीचे में, तब क्या करेगा, ये जो है ये कैंडल होगा वो नीचे से वो रिजेक्शन होना चाहिए इस कैंडल स्टिक में, ठीक है, नीचे से रिजेक्शन होना चाहिए, तभी मानेंगे हम इसे swing low engulfing candle stick. समझ गए होंगे आप, अगर नहीं समझे तो एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको कि पहला जो कैंडल होगा वो स्मॉल होगा, दूसरा जो कैंडल होगा वो इससे बड़ा होगा, और जो पहला कैंडल होगा वो रेड होगा, दूसरा कैंडल ग्रीन होना चाहिए। जो दूसरा कैंडल का जो विक होगा नीचे से रिजेक्शन लेना चाहिए वो विक, तभी जाकर के ये स्विंग लो इंगल्फिंग कैंडल माना जाएगा। तो आइए अब जानते हैं कि ये कैंडल स्टिक चार्ट पे फॉर्म कब होता है। तो ये जो कैंडल स्टिक होता है इसे रिवर्सल कैंडल स्टिक भी माना जाता है। तो ये जो कैंडल स्टिक है ये तब फॉर्म होता है जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होता है, ठीक है, लोअर हाई लोअर लो बनाते रहता है। यहाँ देखो आप बना रहा है lower high lower low, lower high lower low, ठीक है। तो लोअर हाई लोअर लो जब बनाता है तो ये कैंडल स्टिक फॉर्म होता है, तो ये मार्केट के ट्रेंड को रिवर्स कर देता है, इसलिए इसे रिवर्सल कैंडल भी माना जाता है। तो यहाँ देखो आप लोअर लो लोअर हाई बना रहे हो, उसके बाद हायर हाई हायर लो बनाना स्टार्ट कर दिया। मतलब ये जो कैंडल स्टिक है इसे रिवर्सल कैंडल स्टिक भी माना जाता है और ये ट्रेंड को रिवर्स भी करता है। अब आते हैं इसके बियरिश वर्जन में। ये है इसका बियरिश वर्जन। इस कैंडल स्टिक का नाम क्या है? स्विंग हाई इंगल्फिंग कैंडल। इसमें क्या होता है, इसमें जो पहला कैंडल होता है वो ग्रीन होता है, दूसरा कैंडल रेड होता है, और पहला जो कैंडल होता है स्मॉल होता है, दूसरा कैंडल इससे बड़ा होता है, और इसको पूरा जो पहला कैंडल होता है उसको पूरा इंगल्फ किए रहता है जो दूसरा कैंडल होता है वो, ठीक है। और इसमें जो विक है वो ऊपर से मान लो यहाँ पे रेसिस्टेंस है, मान लो यहाँ पे रेसिस्टेंस है, तो ये जो कैंडल होगा ये पूरी तरह से यहाँ से जो रेसिस्टेंस है वहाँ से रिजेक्शन होना चाहिए उसको। जैसे बुलिश में हम देख रहे थे कि सपोर्ट से रिजेक्शन ले रहा था, लेकिन यहाँ पे बियरिश में हम देखेंगे रेसिस्टेंस से रिजेक्शन लेना चाहिए ये कैंडल, तभी जाकर के ये स्विंग हाई इंगल्फिंग कैंडल माना जाएगा। तो आइए अब जानते हैं कि ये कैंडल फॉर्म कब होता है। तो जब मार्केट अप ट्रेंड में होता है, यहाँ देख सकते हो आप हायर हाई हायर लो बना रहा है। जब मार्केट अप ट्रेंड में होता है तब ये कैंडल स्टिक बनता है और ये कैंडल स्टिक पूरे ट्रेंड को रिवर्स कर देता है। यहाँ देखो आप लोअर लोअर हाई बनाना स्टार्ट कर दिया। तो जब मार्केट अप ट्रेंड में है और ये कैंडल स्टिक जब ऊपर में टॉप पे बनेगा तब यहाँ पे ये फॉर्म होगा, तब ये जो कैंडल स्टिक होता है वो ऐसे ट्रेंड को रिवर्स कर देता है। तो जब यहाँ पे टॉप पे बनता है तब यहाँ पे क्या होता है, ट्रेंड रिवर्स हो जाता है यहाँ पे, इसलिए इसे रिवर्सल कैंडल भी बोलते हैं। समझ गए होंगे आप, जब मार्केट अप ट्रेंड में है और यहाँ पे टॉप पे ऐसे ये जब कैंडल स्टिक बनाता है उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे वापस जो ट्रेंड होता है वो रिवर्स हो जाता है और डाउन ट्रेंड में चला जाता है। तो ये हो गया आपका स्विंग हाई इंगल्फिंग कैंडल। तो गाइस आइए जानते हैं कि बुलिश वर्जन में ये कैंडल स्टिक कैसे काम करते हैं और इसका कुछ एग्जांपल देखते हैं और बताते हैं आपको आप ये कैंडल स्टिक के हेल्प से कैसे ट्रेड ले सकते हो। तो आपको मैंने बता रखा है कि ये एक intraday trading strategy है। तो मैं यहाँ पे जो टाइम फ्रेम यूज करूँगा वो है 15 मिनट। मैं 15 मिनट पे इस कैंडल स्टिक पैटर्न का यूज करूँगा। अब देखो आप यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैंने लगा रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट डाउन ट्रेंड में है। यहाँ पे देखो लोअर लो लोअर है लोअर लो, ठीक है, लोअर है फिर लोअर लो। अब क्या हुआ यहाँ पे, अब मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे एक swing low bullish engulfing pattern बना दिया, ठीक है, एकदम लो पे बनाया है यहाँ पे। और यहाँ पे देखो आप इसके बाद मार्केट रिवर्स हो गया यहाँ पे। ये जो है कैंडल 15 मिनट्स के हैं, तो आपको लग रहा होगा ये चार पाँच ही कैंडल बनाया है, बट ये जो है ना 15 मिनट का कैंडल है, तो बहुत अच्छा टारगेट हमें मिला है यहाँ पे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैंडल स्टिक यहाँ बनाया है। तो आप ये कैसे कंफर्म करोगे कि ये कैंडल स्टिक वही है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो कैंडल है ये स्मॉल है, ये इससे बड़ा है, इसको इंगल्फ किया है पूरा। ये जो छोटे वाले कैंडल है उसको पूरा पूरी तरह से इंगल्फ किया है यहाँ पे, और नीचे से जो विक का रिजेक्शन है वो भी है यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे विक का रिजेक्शन भी है यहाँ पे। तो हमें पहला मिल गया कि मार्केट डाउन ट्रेंड में है, उसके बाद एक इंगल्फिंग कैंडल बनाया है, नीचे से विक का रिजेक्शन भी है, तो हम कंफर्म हो गए कि ये जो कैंडल स्टिक है स्विंग लो इंगल्फिंग पैटर्न है, ये हम कंफर्म हो गए। अब क्या होगा, अब हम ट्रेड लेंगे। तो मैं आपको अब बताता हूँ कि ये कैंडल स्टिक की मदद से आप ट्रेड कैसे लोगे। तो यहाँ पे मान लो आप ट्रेड लेते हो यहाँ पे, ठीक है, ये कैंडल जैसे ही क्लोज होगा मैं ट्रेड ले लूँगा। मेरा स्टॉप लॉस एक कैंडल का जो लो होगा वो होगा, ठीक है, तो 20 पॉइंट का मेरा स्टॉप लॉस मान लो हो गया। मेरा जो टारगेट होगा वो मिनिमम वन इस टू टू होगा, ठीक है, वन इस टू टू तो मुझे लेना ही है, ठीक है, वन इस टू टू आप लो, आधा क्वांटिटी वहाँ निकालो, फिर बाकी जो क्वांटिटी है वो आप बाइंग प्राइस पे लगा करके छोड़ दो, क्योंकि अच्छा खासा टारगेट ये देता है। आप देखो यहाँ पे कितना टारगेट दिया है, ये वन इस टू थ्री का टारगेट दे चुका है ये, बट वन इस टू टू में अगर आप खुश हो तो आप निकल भी सकते हो, ठीक है। तो ये देखो आप कितना बढ़िया ये कैंडल स्टिक काम किया। तो ये कैंडल स्टिक बहुत अच्छा काम करता है अगर आप इसे इंट्राडे में यूज करते हो तो। एक और एग्जाम्पल देखते हैं इसका। तो यहाँ देख सकते हो आप कि ये जो कैंडल है ये मार्केट डाउन ट्रेंड में है, लोअर लो लोअर है, लोअर लो लोअर है, फिर लोअर लो बना है, ठीक है। यहाँ पे 15 मिनट पे मैं हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैंडल जो है, ये जो है ये स्मॉल कैंडल है और इससे बड़ा कैंडल यहाँ पे ये है, इसको पूरा इंगल्फ किया और नीचे से रिजेक्शन भी है विक का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या है ट्रेड लूँगा, मेरा जो स्टॉप लॉस है वो होगा इस कैंडल का लो, मतलब 44 45 पॉइंट का स्टॉप लॉस हो गया, मतलब प्रीमियम में मेरा 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा। तो आप 15 मिनट का कैंडल स्टिक यूज करो तो आपका स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा होगा, मतलब 10 पॉइंट 15 पॉइंट 20 पॉइंट तक हो सकता है। अगर 20 पॉइंट से ज़्यादा स्टॉप लॉस है तो आप खुद मत लो उस ट्रेड को, लेकिन अगर आप 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस ले लो तो आपका टारगेट भी बड़ा होगा, ठीक है। टारगेट क्या होगा, वन इस टू टू का होगा, तो वन इस टू टू का जैसे ही होगा टारगेट, यहाँ पे देखो आप वन इस टू टू इसने यहाँ पे एक बज के पैंतालीस मिनट वाले कैंडल पे यहाँ पे मेरा मेरा जो टारगेट है वो हिट कर दिया यहाँ पे। तो ये आप समझ गए होंगे कि ये ट्रेड कैसे लेना है इस कैंडल स्टिक की हेल्प से। मैंने दो एग्जांपल आपको बता दिए हैं कि आपको कैसे लेना है ये ट्रेड। स्टॉप लॉस आपका ये कैंडल का लो होना चाहिए, आपका जो टारगेट होगा वन इस टू टू होना चाहिए मिनिमम। आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हो, बट मैं मानूंगा वन इस टू टू ले सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप चाहते हो तो वहाँ आधा क्वांटिटी निकाल दो, बाकी जो हाफ क्वांटिटी है उसको आप बाद के लिए रखो, ठीक है, जब तक मार्केट आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट नहीं करता है। तो मैं बता दूं कि ये कैंडल स्टिक मैं 15 मिनट पे यूज करता हूं और जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होता है और ये कैंडल जब बनता है तो मैं रिवर्सल जो ट्रेड होता है वो लेता हूँ यहाँ पे। तो ये रहा bullish version of my candle stick pattern. और अब आते हैं बियरिश वर्जन पे।
तो ये जो कैंडल स्टिक है ये है swing high engulfing candle stick pattern. इस कैंडल में मैंने बता रखा है आपको कि पहला जो कैंडल होगा वो स्मॉल बॉडी कैंडल होगा और दूसरा जो कैंडल होगा वो लार्ज बॉडी कैंडल होगा, इसको जो पूरी तरह से इंगल्फ किए हुए होगा, ठीक है। और दूसरा कि जो रेसिस्टेंस लेवल होगा उसको यहाँ पे रिजेक्ट कर रहा होगा ये कैंडल का जो विक होगा। तो यहाँ देख सकते हो आप रिजेक्शन भी बनाया है यहाँ पे और ये कैंडल इसको इंगल्फ भी किया है। तो ये हो गया मेरा स्विंग हाई इंगल्फिंग पैटर्न। आप यहाँ पे देख सकते हो ये अप ट्रेंड में है market, higher high higher low बना रहा है, यहाँ पे ये ऊपर में बनाया है। यहाँ पे मान लो ट्रेड ले लेता हूँ, जैसे बुलिश में मैंने ट्रेड लिया था वैसे ही मैं बियरिश में भी ट्रेड लूँगा। मैं स्विंग जो कैंडल स्टिक होगा उसका हाई जो होगा उसके थोड़ा सा ऊपर मैं स्टॉप लॉस अपना लगाऊंगा और मेरा जो टारगेट होगा वन इस टू टू पहला होगा। अब देखो दो कैंडल स्टिक में ही मेरा जो है टारगेट हिट कर चुका है। एक बात मैं बता देता हूँ, अगर मार्केट ऊपर जाता है ना तो बहुत धीरे जाता है, बट अगर मार्केट नीचे गिरता है ना तो बहुत तेज़ी से गिरता है। तो आप देखो दो कैंडल में ही मेरा टारगेट अचीव हो चुका है। ये जो कैंडल स्टिक पैटर्न है उसका आप अगर बियरिश वर्जन में जाते हो ना बहुत बेटर काम करता है, फिर फिर ये बहुत बेटर काम करता है। बुलिश में भी अच्छा काम करता है, सेवेंटी टू एटी परसेंट काम करता है, बट बियरिश में मैं मानता हूँ कि नाइन्टी परसेंट से ऊपर अच्छा काम करता है ये। और अच्छा ही काम नहीं करता है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बहुत जल्दी टारगेट अचीव कर देता है ये। बुलिश में क्या होता है ना कि बहुत धीरे धीरे, जैसे मैंने दस बजे मैंने ट्रेड लिया था यहाँ पे बुलिश में, आपने देखा होगा कि एक डेढ़ बजे मेरा टारगेट अचीव हुआ था। बट इसमें क्या होता है, इसमें मैंने अगर मान लो ग्यारह बजे लिया है तो मेरा साढ़े ग्यारह बजे तक टारगेट अचीव हो चुका है। आइए इसके एक और एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो ये जो है ये मार्केट अप ट्रेंड में है, ठीक है। यहाँ पे जो स्विंग आया है वहाँ पे ये कैंडल स्टिक बनाया है। ये आप देखो पहला कैंडल स्मॉल होगा, दूसरा कैंडल इससे बड़ा है, ऊपर से रिजेक्शन भी बहुत अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पे देखोगे पहला ग्रीन और दूसरा रेड है। मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जैसे ही होगा मैं ट्रेड ले लूँगा। यहाँ पे जैसे ही ये कैंडल क्लोज होगा मेरे को ट्रेड लेना है। यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस होगा यहाँ पे हाई का, तो हाई से थोड़ा सा ऊपर लेना आप, और जो मेरा टारगेट होगा मिनिमम वन इस टू टू होगा। देखो यहाँ पे भी बहुत जल्दी अचीव कर चुका है, मतलब मैंने अगर ट्रेड एक पैंतालीस में लिया है, वन फोर्टी फाइव में लिया है, तो मेरा टारगेट है वो टू फिफ्टीन में अचीव हो गया, मतलब लगभग तीस मिनट में मेरा टारगेट अचीव हो गया। तो ये आप कैंडल स्टिक यूज कर सकते हो, ये बहुत बढ़िया कैंडल स्टिक है, ठीक है। इसका एक्यूरेसी जो है वो सेवेंटी टू एटी परसेंट है। मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कहूँगा क्योंकि हंड्रेड परसेंट कोई भी स्ट्रेटजी काम नहीं करती है। अगर कोई आदमी आपको बोलता है, कोई ट्रेडर आपको बोलता है कि अगर कि उसका जो स्ट्रेटजी है वो हंड्रेड परसेंट काम करता है, आप जब ट्रेड लोगे तो प्रॉफिटेबल रहोगे, तो समझो वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है। हंड्रेड परसेंट कोई भी काम नहीं करता मार्केट में। अगर उसे इतना ही पता है तो वो अपनी जो जितनी भी कैपिटल है, जित-, जितना भी घर बार है, सब वो बेच करके ट्रेडिंग में ही काम करेगा और उसके बाद उससे चार गुना पैसा बना करके नया घर खरीद लेगा। तो जो आपको बोलता है ना कि हंड्रेड परसेंट वो प्रॉफिटेबल है, वो प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी है, वो आपको स्ट्रैटेजी क्यों बेचेगा भाई? वो करोड़ों कमाएगा ना फिर वो स्ट्रैटेजी से। तो समझ जाओ आप कि वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है। लेकिन ये स्ट्रैटेजी जो है वो सेवेंटी टू एटी परसेंट अच्छे से काम करता है, हंड्रेड परसेंट नहीं काम करता है। तो आप ये यूज कर सकते हो। फिफ्टीन मिनट पे आपको यूज करना है, मैंने आपको बता रखा है कि फिफ्टीन मिनट से कम में आपको यूज नहीं करना ही है, फिफ्टीन मिनट से ज़्यादा यूज नहीं करना आपको। फिफ्टीन मिनट पे ये कैंडल स्टिक पैटर्न बनते हुए ज़्यादा दिखाई देगा आपको और ये अच्छे से काम करता है। पहला है स्पिनिंग टॉप और दूसरा है स्पिनिंग बॉटम। ये एक चार्ट के टॉप पे बनता है। स्पिनिंग टॉप जो है वो एक चार्ट के टॉप पे बनता है। अगर मार्केट अप ट्रेंड में है और अगर ये पैटर्न अगर बनता है कैंडल स्टिक पैटर्न, तो यहाँ से चांसेस होते हैं कि मार्केट डाउन ट्रेंड में जा सकता है, मतलब अपना जो ट्रेंड है वो रिवर्स कर सकता है मार्केट। तो इसको कहते हैं स्पिनिंग टॉप। दूसरा है स्पिनिंग बॉटम। ये है से नाम से ही पता चल रहा है कि ये ऐसे बॉटम पे बनता है। तो जो चार्ट होता है वो डाउन ट्रेंड में अगर है और अगर ये स्पिनिंग बॉटम पैटर्न बना देता है तो ये मार्केट का रिवर्स होने का चांसेस होता है और मार्केट बुलिश डायरेक्शन में जा सकती है। तो जो बॉडी होती है स्पिनिंग टॉप की वो छोटी सी होती है और जो और जो इसका विक होता है वो इसके साइज़ के दुगने से भी दुगना होता है। मतलब ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो बॉडी है वो छोटी सी है और ये जो विक इसका है दोनों साइड का वो ऐसे डबल का भी डबल है, ठीक है। आप यहाँ भी बॉटम में देख सकते हो, यहाँ पे बॉडी छोटी सी है और डबल का डबल है यहाँ पे विक, और ये बीच में बॉडी बनती है ऐसे। तो आइए जानते हैं स्पिनिंग टॉप के कुछ एग्जाम्पल्स। तो यहाँ आप ये चार्ट देख सकते हो, ये nifty का फाइव मिनट का इंट्राडे चार्ट है। अगर आप फाइव मिनट पे ट्रेड करते हो तब भी ये पैटर्न बनता है। अगर आप पंद्रह मिनट पे करते हो, तीस मिनट पे करते हो, जिस भी टाइम फ्रेम पे करते हो हर टाइम फ्रेम पे ये चार्ट पैटर्न बनता है। बट मैं अगर intraday trading करता हूँ nifty और bank nifty में तो मैं पाँच मिनट का चार्ट पैटर्न प्रीफर करता हूँ। तो फाइव मिनट चार्ट पैटर्न पे आप देख सकते हो यहाँ पे कि एक स्पिनिंग टॉप टाइप का कैंडल स्टिक बन चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये, ये आप देख सकते हो यहाँ पे बॉडी जो है वो छोटी सी है और ये जो विक है इसका, इसका जो बॉडी का साइज है उसका डबल का डबल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये टॉप पे बना है, मार्केट अप ट्रेंड में है, यहाँ पे टॉप पे स्पिनिंग टॉप बन चुका है। तो यहाँ पे ट्रेड मैं कब लूँगा, सबसे पहले तो मुझे ये जानना है। यहाँ पे ये जो है इसे बना तो दिया है कैंडल स्टिक पैटर्न, बट मैं ट्रेड कब लूँगा? जब ये नेक्स्ट जो कैंडल स्टिक है, ये जो नेक्स्ट कैंडल स्टिक है, ये जब इस विक के नीचे जाने लगे ना, तब मुझे ट्रेड लेना है। मुझे यहाँ पे इसके क्लोज होते ही ट्रेड नहीं लेना है, इसके ओपन होते ही ट्रेड नहीं लेना है। जब इस विक के नीचे जब इसका बॉडी जाने लगे, जब नेक्स्ट जो कैंडल है उसका बॉडी जब प्रीवियस स्पिनिंग टॉप के जो विक है, जो लो है, उसके जब नीचे जाने लगे, तब मुझे यहाँ पे ट्रेड लेना है।
कैंडल क्लोज होने का वेट नहीं करना मुझे, जैसे ही नीचे जाने लगे मुझे ट्रेड ले लेना है। यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे मैं ट्रेड लूँगा, मेरा जो स्टॉप लॉस होगा वो आपका स्पिनिंग टॉप का जो टॉप होगा वहाँ पे होगा, और नहीं तो आप एटीआर की मदद से भी स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो यहाँ मैं थोड़ा सा इसको ऊपर करूँगा, यहाँ पे मैं ट्रेड लूँगा, मेरा जो टारगेट होगा वो मिनिमम वन इस टू थ्री होगा। ये आप देख सकते हो कि चार से पाँच कैंडल स्टिक में ही मेरा जो है से टारगेट है वो अचीव हो चुका है यहाँ पे वन इस टू थ्री का। तो आप देख सकते हो कि स्पिनिंग टॉप जो कैंडल स्टिक है वो कितना बेटर काम करता है। अगर आप अप ट्रेंड में हो और डाउन ट्रेंड का ट्रेड लेना है तो आप वेट करो कि स्पिनिंग टॉप कब बनाता है, जब ये अपना टॉप बना देगा और उसके बाद वापस जब ये जो नेक्स्ट कैंडल होगा वो इसके जो स्पिनिंग टॉप का जो विक होगा उसके नीचे जब जाने लगेगा तो मुझे ट्रेड लेना है और वन इस टू थ्री का मुझे टारगेट लेना है। इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक और स्पिनिंग टॉप का एग्जांपल है ये, एक और स्पिनिंग टॉप यहाँ पे बनाया है। यहाँ पे मार्केट अप ट्रेंड में है, मार्केट वापस ऊपर के ऊपर जा रहा है। यहाँ पे देखो इतना बड़ा कैंडल बना करके ऊपर गया, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे आप ये स्पिनिंग टॉप बनाया है यहाँ पे, तो मुझे कब ट्रेड लेना है, जब ये जब विक के नीचे जाने लगे। तो जो विक के नीचे कब जाने लगे, नेक्स्ट कैंडल जो है वो देखो यहाँ पे, यहाँ पे मेरा विक के नीचे जाने लगा, तो मैं स्टॉप लॉस लगाऊंगा विक के जस्ट ऊपर, स्पिनिंग टॉप का जो विक है उसके जस्ट ऊपर मैं स्टॉप लॉस लगाऊंगा। मेरा जो टारगेट होगा वन इस टू थ्री होगा मिनिमम, मैं वन इस टू फोर भी ले सकता हूँ, लेकिन मिनिमम मैं वन इस टू थ्री लेता हूँ यहाँ पे। और आप देख सकते हो कितना बढ़िया काम किया, वन इस टू थ्री मेरा ईजिली अचीव हो गया। तो ये आप जो स्पिनिंग टॉप है ये आप बहुत बढ़िया यूज़ कर सकते हो इसको, लेकिन आप बहुत सारे कैंडल स्टिक पैटर्न या फिर बहुत सारे कैंडल स्टिक यूज़ मत करो, आप कुछ लिमिटेड यूज़ करो, जैसे हैमर हो गया, शूटिंग स्टार हो गया, फिर आपका स्पिनिंग टॉप हो गया। अगर आपको कैंडल स्टिक पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो आप हेड एंड शोल्डर हो गया, आपका डबल बॉटम हो गया, डबल टॉप हो गया, बस ये तीन चार चीज़ों को ही याद रखो। आप जितना ज़्यादा इन चीज़ों में उलझोगे ना उतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न होगा, इसलिए आप दो तीन कैंडल स्टिक ही यूज़ करो, दो तीन कैंडल स्टिक चार्ट यूज़ करो, कैंडल स्टिक पैटर्न्स यूज करो। तो आप ये भी कैंडल स्टिक यूज कर सकते हो, ये बहुत बढ़िया काम करता है। और nifty और bank nifty में दो या तीन बार आपका वीक में बन जाता है। तो आप ट्रेड लेने की कोशिश मत करो हर दिन, हर दिन आपको आना नहीं है कि आपको ट्रेड लेना है हर दिन। आपका जब ये कैंडल स्टिक बनेगा तो आप अपने दिमाग में बैठा लो ये कैंडल स्टिक बना, जैसे ये वीक के नीचे मेरे जाने लगेगा कैंडल, मैं ले लूँगा, मेरा स्टॉप लॉस ये होगा, आपका स्टॉप लॉस भी हिट होगा, ऐसा नहीं है कि आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, बट मोस्ट प्रोबेबली ये सेवेंटी टू एटी परसेंट आपका टारगेट हिट करेगा। तो आप ये दो एग्जाम्पल देख चुके हो स्पिनिंग टॉप का। अब आइए जानते हैं स्पिनिंग बॉटम के बारे में। तो ये आप देख सकते हो ये है से स्पिनिंग बॉटम है। ये जो कैंडल स्टिक है ये आपका जो ट्रेंड है उसके बॉटम पे बनेगा। जैसे ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है, इसके बॉटम पे यहाँ पे ये बनाया है और यहाँ पे मुझे ट्रेड कैसे लेना है, वैसे ही स्पिनिंग टॉप पे जैसे मैं लेता था कि विक के जो नीचे जाने लगेगा नेक्स्ट कैंडल तब मैं ट्रेड लेता था। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही विक के ऊपर जाने लगेगा यहाँ पे कैंडल, मैं यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन ले लूँगा यहाँ पे।
मेरा स्टॉप लॉस होगा जस्ट इस कैंडल के थोड़ा नीचे मैं लूँगा, यहाँ पे मैं एज लेके चलूँगा, क्योंकि बहुत बार होता है कि यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस यहाँ दो तीन पॉइंट्स यहाँ पे हिट करेगा, उसके बाद वापस आपका रैली कर जाएगा मार्केट। तो आप यहाँ पे ट्रेड कब लोगे? जैसे स्पिनिंग टॉप में मैंने बताया था कि यहाँ पे जैसे ही वीक को निकालता है नीचे की ओर तो मैं ट्रेड ले लेता हूँ, वैसे ही यहाँ पे वीक को ऊपर की ओर जैसे ही निकालता है यहाँ पे नेक्स्ट जो कैंडल है तो मैं यहाँ पे अपसाइड का ट्रेड ले लूँगा। तो मेरा जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा इस कैंडल के जस्ट नीचे, थोड़ा सा और नीचे मैं करूँगा यहाँ पे, और उसके बाद मेरा जो टारगेट होगा one is to three minimum होगा। तो आप देखो यहाँ पे जैसे ही जो नेक्स्ट कैंडल है वो इस जो कैंडल है, ये जो स्पिनिंग बॉटम है, इसका जो विक जैसे ही निकाला मैंने ट्रेड ले लिया यहाँ पे, स्टॉप लॉस मेरा यहाँ पे होगा और यहाँ पे टारगेट होगा मेरा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो one is to three easily achieve हो गया है मेरा। तो ये स्पिनिंग टॉप स्पिनिंग बॉटम बहुत बढ़िया काम करता है। यहाँ पे एक और आप देख सकते हो आगे की ओर कि स्पिनिंग बॉटम एक और बनाया यहाँ पे, आप देखो सामने, देखो यहाँ पे कितना बढ़िया बना है स्पिनिंग बॉटम। मार्केट डाउन आ रहा है, यहाँ पे स्पिनिंग बॉटम बनाया, मैं यहाँ पे ट्रेड ले लूँगा लॉन्ग पोजीशन, जैसे ही ये विक को निकालेगा। देखो यहाँ पे बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है ये, आप देखो जो नेक्स्ट कैंडल है वो इस विक के नीचे क्लोज हुआ है, बट ये जो है ऊपर गया था यहाँ पे, तो आप इस ट्रेड में एंटर हो चुके हो। आप देखोगे यहाँ पे तो आप इस ट्रेड में एंटर हो चुके, जैसे ये विक के ऊपर जाने लगा होगा वैसे ही आप ले चुके होगे इस ट्रेड को, आपका जो आप ले चुके होगे इस ट्रेड को, आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो इसके नीचे होगा, तो आपका जो टारगेट होगा वन इस टू थ्री का होगा। तो वन इस टू थ्री आपका देखो यहाँ पे जा कर के अचीव हुआ है यहाँ पे इस कैंडल के पास। मतलब मार्केट काफ़ी बोरिंग होगा इस दिन, बहुत धीरे धीरे गया होगा, लेकिन यहाँ पे देखो अचीव कर गया टारगेट मेरा। मतलब हमने यहाँ पे चार एग्जाम्पल देखे, दो एग्जाम्पल हमने देखे स्पिनिंग टॉप्स के और दो एग्जाम्पल देखे स्पिनिंग बॉटम के, और दोनों बहुत अच्छा काम किया है यहाँ पे आप देख सकते हो। मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूँ कि ये काम करते ही हैं, बट ये सेवेंटी टू एटी परसेंट काम करते हैं कैंडल स्टिक, और आप भी इसका यूज़ कर सकते हो। आप चाहे इंट्राडे करते हो, होल्डिंग करते हो, कुछ भी करते हो, स्टॉक्स करते हो, nifty bank nifty कुछ भी करते हो, फिन nifty, आपका हर चीज़ में ये काम करेगा। और nifty में तो मैं बहुत बढ़िया, मतलब मैं nifty में ट्रेड करता हूँ तो मैं जो है से हमेशा इस कैंडल का वेट करता हूँ कि जब ये कैंडल बने तो बहुत बढ़िया ट्रेड मेरे को मिलने वाला है यहाँ पे। तो ये कैंडल जैसे ही बनता है मैं वेट करता हूँ, मैं जैसे ये कैंडल के ऊपर जाने लगता है मैं ट्रेड ले लेता हूँ, स्टॉप लॉस मैं इतना ले लेता हूँ यहाँ पे। और रिस्क तो लेना पड़ता है आपको, हर ट्रेड में रिस्क लेना पड़ता है, तो मैं इतना रिस्क ले लेता हूँ, मेरा जो टारगेट होता है बहुत बढ़िया देता है यहाँ पे। मिनिमम वन इस टू थ्री तो आपको लेना ही है, उससे कम आप मत लेना। तो दोस्तों चार्ट पैटर्न्स एक तरह का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है जो हमें मार्केट के मूवमेंट्स और ट्रेंड्स को समझने में हेल्प करता है। यह हमारे लिए एक ट्रेजर मैप की तरह काम करता है जिससे हम मार्केट के पोटेंशियल ट्रेड्स को खोज सकते हैं। प्राइस में मूवमेंट होने के कारण चार्ट बहुत सारी रेड और ग्रीन कैंडल बनाती हैं और यही कैंडल्स मिल करके कैंडल स्टिक्स चार्ट पैटर्न्स बनाती हैं।
बहुत सारे प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं जो चार्ट पैटर्न्स देख करके ही ट्रेड करते हैं। कुछ लोग चार्ट पर बहुत सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स का यूज करते हैं जो प्राइस के इंक्रीज और डिक्रीज होने के बारे में बताता है, जैसे कि मूविंग एवरेज, आरएसआई एक्सेट्रा। तो आपको मैं बता दूं कि अलग-अलग टाइम इंटरवल पर अलग-अलग पैटर्न्स बनते हैं। जैसे वन डे पर अलग चार्ट पैटर्न्स बनता है, इंट्राडे चार्ट जैसे पाँच मिनट पंद्रह मिनट पर अलग चार्ट पैटर्न्स बनेगा। इसलिए ये आपके ट्रेडिंग के टाइप पे डिपेंड करता है कि आपके लिए सबसे सक्सेसफुल चार्ट पैटर्न्स कौन सा है। तो आइए जानते हैं types of chart patterns. Share market में तीन प्रकार के ट्रेडिंग चार्ट पैटर्न्स होते हैं, बट मैं केवल दो ही यूज करता हूँ क्योंकि मुझे ट्रेडिंग सिंपल करना पसंद है। ट्रेडिंग में मुझे नॉइज़ नहीं चाहिए, इसलिए मैं दो ही चार्ट पैटर्न्स का यूज करता हूँ। तो आइए जानते हैं वो दो चार्ट पैटर्न्स क्या हैं। तो पहला है वो है रिवर्सल पैटर्न्स और दूसरा है वो है कंटिन्यूएशन पैटर्न्स। तो पहले मैं रिवर्सल पैटर्न्स की बात करूंगा, तो आइए समझते हैं। रिवर्सल चार्ट पैटर्न्स, यह चार्ट पैटर्न्स प्राइस के रिवर्सल होने का सिग्नल देता है। मतलब अगर ट्रेंड्स ऊपर जा रहा है तो चार्ट पैटर्न्स पर कोई रिवर्सल पैटर्न बना तो अपनी डायरेक्शन वो बदल सकता है। रिवर्सल चार्ट पैटर्न्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे double top, double bottom, triple top, triple bottom, head and shoulder और reverse head and shoulder. But मैं केवल दो रिवर्सल चार्ट पैटर्न्स का ही यूज करता हूँ और वो है डबल टॉप, डबल बॉटम। तो आइए जानते हैं डबल टॉप चार्ट पैटर्न्स के बारे में। ट्रेडिंग के लिए डबल टॉप चार्ट पैटर्न सबसे बेस्ट है क्योंकि यह पैटर्न चार्ट पर कई बार बनते हुए दिखेगा। डबल टॉप सबसे कॉमन चार्ट पैटर्न है। इस पैटर्न में आप देखेंगे कि पहले स्टॉक प्राइसेस जो होता है वो इंक्रीज होता है और किसी रेसिस्टेंस लेवल से टकरा करके नीचे की ओर आ जाता है और फिर किसी सपोर्ट लेवल से टकरा करके वापस ऊपर की ओर चला जाता है। इसके बाद जब प्राइस दोबारा उसी रेसिस्टेंस लेवल पर टकरा करके वापस नीचे की ओर लौट आता है तो इस पैटर्न में दो रेसिस्टेंस या दो टॉप क्रिएट हो जाते हैं, तो इसे हम कहते हैं डबल टॉप। यह पैटर्न चार्ट पर एम शेप का दिखता है। तो आइए जानते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स और इसमें ट्रेड कैसे कर सकते हैं हम। तो ये देख सकते हो आप, ये डबल टॉप का एग्जाम्पल है। यहाँ पे आप देख सकते हो डबल टॉप बनाया है मार्केट ने। ये कुछ चार पाँच दिन पहले का ये अठारह जुलाई का है, देख सकते हो आप। मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि कैसे डबल टॉप बनाया है। ये देखो आप, पहला ये और दूसरा ये, पहला टॉप दूसरा टॉप, ये है नेक लाइन, इसको भी मैं मार्क कर लेता हूँ, ठीक है। ये आपका नेक लाइन। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं बार रिप्ले ऑन करूँगा और देखूँगा कि ये काम करता है कि नहीं। चलिए देखते हैं। मैं बार रिप्ले ऑन कर रहा हूँ और देखते हैं कैसे काम करता है। ये पहला, ये दूसरा नेकलाइन को तोड़ चुका है, बट मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं लूँगा। अब मैं क्या करूँगा, मैं वेट करूँगा इसके जो पहला जो सपोर्ट था उसके पास जब रेसिस्टेंस बनाएगा उसको, वहाँ पे कोई निगेटिव कैंडल बनाएगा, तब मैं जा करके वहाँ ट्रेड लूँगा। तो अब देखते हैं।
तो ये जो कैंडल है यहाँ पे मैं ट्रेड लूँगा। क्यों? क्योंकि ये जो सपोर्ट था उसको रेसिस्टेंस यहाँ पे बना चुका है। दोबारा जब वापस रिटेस्ट करने गया तब मैं यहाँ पे ट्रेड लूँगा, ना कि पहले ही ट्रेड ले लूँगा। यहाँ भी मेरा टारगेट अचीव हो जाता है, लेकिन मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं लूँगा। बहुत बार ऐसा होता है कि यहाँ पे फेक ब्रेकआउट दे करके वापस मार्केट ऊपर चला जाता है, तो मैं रिटेस्ट पे ही ट्रेड लूँगा। तो मैं यहाँ पे अगर ट्रेड लूँगा तो मेरा जो स्टॉप लॉस होगा वो वन एटी आर के हिसाब से होगा, ठीक है, और मेरा जो टारगेट होगा वो वन इस टू टू होगा। तो देखते हैं कैसे होता है, ठीक है, ये काम करता है कि नहीं देखते हैं। ये देखो मेरा टारगेट यहाँ पे अचीव हो चुका है। तो आप देख सकते हो ये डबल टॉप कितना बढ़िया काम करता है। तो ये रहा डबल टॉप का example. Double bottom chart patterns, ये जो चार्ट पैटर्न है यह डबल टॉप के जस्ट अपोजिट है। इसमें जब प्राइस दो बार सपोर्ट लेवल पर टकरा करके ऊपर की ओर लौट आता है तो इस चार्ट पैटर्न को डबल बॉटम चार्ट पैटर्न कहते हैं। इस पैटर्न में दो सपोर्ट या बॉटम क्रिएट होते हैं, इसलिए इसे डबल बॉटम कहा जाता है। यह पैटर्न चार्ट पर डब्ल्यू शेप का दिखता है। तो आइए जानते हैं इसके भी कुछ एग्जाम्पल्स और इसमें ट्रेड हम कैसे कर सकते हैं। तो गाइस आइए देखते हैं डबल बॉटम का एग्जाम्पल और देखते हैं कि ट्रेड कहाँ ले सकते हैं डबल बॉटम में। और double bottom reversal candlesticks pattern होता है। तो मैं यहाँ पे देखूंगा कि मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में है तो दो बार सपोर्ट कहाँ पे लेता है। तो यहाँ देखो पहला सपोर्ट यहाँ पे लिया, दूसरा सपोर्ट यहाँ पे लिया। यहाँ पे मैं एक ड्रॉ कर लेता हूँ लाइन। ये देखो ये सपोर्ट पहला, ये दूसरा। अब मैं क्या करूँगा, मैं नेकलाइन का वेट करूँगा कि नेकलाइन बन। अब मैं क्या करूँगा, मैं नेकलाइन चेक करूँगा। नेकलाइन कहाँ है इसका, ये है नेकलाइन, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसको वापस जब मार्केट तोड़े उसके बाद वापस इस पे आए, नेकलाइन का जो रेसिस्टेंस था उसको जब सपोर्ट बना ले तब मैं यहाँ पे बाइंग के लिए जाऊँगा। तो अब मैं देखता हूँ कि क्या करता है मार्केट। काफ़ी अच्छा एक बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न बनाया है यहाँ पे काफ़ी टाइम बिताने के बाद। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं ट्रेड ले लूँगा, बाइंग साइड का ट्रेड लूँगा। स्टॉप लॉस मेरा होगा वन एटी आर के हिसाब से, मेरा टारगेट होगा वन इस टू टू, ठीक है। तो मैं देखता हूँ कि मेरा टारगेट अचीव होता है कि नहीं। यहाँ पे आप देखो मेरा टारगेट इजीली अचीव हो गया। तो ये आप देख सकते हो कि डबल बॉटम कितना अच्छा काम करता है। बट आपको ये याद रखना है कि दो बॉटम देखने हैं, तो उसके बाद आपको देखना है कि नेकलाइन कहाँ है। नेकलाइन नेकलाइन टूटते ही मत लेना। नेकलाइन टूटने के बाद जब रिटेस्ट करने के लिए आए वहाँ पे सपोर्ट ले, अच्छा कोई कैंडल बना तभी आप बाइंग के लिए जाना। तो ये रहा डबल बॉटम का एग्जाम्पल। सेकंड टाइप का चार्ट पैटर्न है वो है कंटिन्यूएशन चार्ट पैटर्न। ये चार्ट पैटर्न्स बताते हैं कि अगर चार्ट पर अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड कोई सा भी ट्रेंड चल रहा है तो आगे वही चलने वाला है। कंटिन्यूएशन चार्ट पैटर्न दो टाइप के होते हैं, पहला होता है बुलिश रेक्टेंगल और दूसरा होता है बियरिश रेक्टेंगल। तो आइए समझते हैं बुलिश रेक्टेंगल क्या होता है।
इसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि प्राइस अप ट्रेंड में होता है और प्राइस सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बीच में कुछ देर घूमता रहता है। अगर आप इस सपोर्ट और रेसिस्टेंस के चारों तरफ एक रेक्टेंगल या बॉक्स बना दें तो यह बुलिश रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न्स कहलाएगा। इस चार्ट पैटर्न्स में आप देखेंगे कि प्राइस शुरू से ही अप ट्रेंड में चल रहा है और कुछ देर तक सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बीच घूमता रहता है, मतलब साइडवेज हो जाता है। इसके बाद रेक्टेंगल के ऊपर की ओर और मतलब रेसिस्टेंस के ऊपर ब्रेकआउट देता है और उसके बाद वापस अप ट्रेंड कंटिन्यू करता है। तो आइए जानते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स और इसमें ट्रेड कैसे कर सकते हैं हम। तो ये चार्ट आप देख सकते हो, यहाँ पे मार्केट अप ट्रेंड में है। हमें फाइंड करना है कि बुलिश रेक्टेंगल फॉर्म करता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं बार रिप्ले ऑन कर लेता हूँ। ये देखो मार्केट साइडवेज हो चुका है, आप देख रहे हो यहाँ पे अप ट्रेंड के बाद मार्केट साइडवेज है। तो मैं क्या करूँगा, मैं पहले ये देखो आप पहला हाई यहाँ बनाया, दूसरा हाई फिर सेम बनाया, तीसरा बनाने जा रहा है, फिर देखो फिर तीसरा बनाया, मतलब यहाँ पे ये रेसिस्टेंस फेस कर रहा है, ये रेसिस्टेंस है और ये जो है ये सपोर्ट है, ठीक है। अब ये टूटेगा तो मैं ट्रेड ले लूँगा, क्योंकि मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। कंसोलिडेशन के बाद मैं रिटेस्ट का वेट नहीं करूँगा, मैं सीधे ले लूँगा ट्रेड, ठीक है। तो आपको यहाँ पे वेट करना है कि कोई आ, देखो यहाँ पे देखो ये यहाँ पे तोड़ चुका है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे ट्रेड ले लूँगा, क्योंकि ये बुलिश रेक्टेंगल जो है उसका पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है, तो यहाँ पे मैं ट्रेड ले लूँगा। और यहाँ मेरा स्टॉप लॉस होगा वन एटी आर के हिसाब से, मेरा टारगेट होगा वन इस टू टू। देखते हैं मेरा टारगेट अचीव होता है कि नहीं। ये देखो मेरा टारगेट अचीव हो चुका है, मतलब ये भी पैटर्न अच्छे से काम करता है। तो आप ऐसे ट्रेड ले सकते हो। मान लो अगर मार्केट अप ट्रेंड में है, कंसोलिडेट कर रहा है, रेक्टेंगुलर शेप भी बना सकते हो ऐसे, उसके बाद जब इसका ब्रेकआउट देगा तो आप यहाँ पे ले सकते हो ट्रेड। तो ये रहा बुलिश रेक्टेंगुलर चार्ट पैटर्न का एग्जाम्पल।
जो सेकंड है वो है बियरिश रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न। यह चार्ट पैटर्न बुलिश रेक्टेंगल का बिल्कुल अपोजिट है। इसमें आप देखेंगे कि मार्केट डाउन ट्रेंड में चल रहा है और अचानक से मार्केट साइडवेज हो जाता है, मतलब प्राइस सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बीच घूमते रहता है। तो इसके चारों ओर बॉक्स बनाने पर बियरिश रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न्स बनता है। इसमें ब्रेकआउट सपोर्ट टूटने के बाद होता है। तो आइए इसके भी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं और इसमें ट्रेड कैसे लेना है ये भी देखते हैं।
तो गाइज ये रहा चार्ट। यहाँ देखते हैं कि बियरिश रेक्टेंगुलर पैटर्न बना रहा है कि नहीं। तो मैं बार रिप्ले ऑन कर देता हूँ। आप देख सकते हो डाउनवर्ड ट्रेंड है और डाउनवर्ड ट्रेंड में हमें देखना है कि बियरिश रेक्टेंगुलर पैटर्न बना रहा है कि नहीं। ये देख सकते हो आप कि मार्केट तो यहाँ से नीचे गिरा, उसके बाद क्या हुआ कि साइडवेज हो गया है।
तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं एक रेक्टेंगल बना दूंगा, रेसिस्टेंस सपोर्ट ले रहा है। अब ये जब रेक्टेंगल को तोड़ेगा तब मुझे डाउन साइड में ट्रेड लेना है, क्योंकि मार्केट डाउनवर्ड में है, ठीक है, डाउनवर्ड ट्रेंड में है तो मैं डाउन साइड में ट्रेड लूँगा, अगर अप में देगा तो मैं नहीं लूँगा, तो मैं वेट करूँगा डाउन साइड का। ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये ट्रेड दे चुका है और रिटेस्ट भी कर ले, लेकिन मैं रिटेस्ट का वेट नहीं करूँगा इसमें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अगर मैं ट्रेड लेता हूँ मेरा स्टॉप लॉस वन एटी के हिसाब से होगा, मेरा टारगेट वन इस टू टू होगा। देखते हैं कि टारगेट अचीव होता है कि नहीं। देखो कितना ईजिली, आपने हमेशा देखा होगा कि जब मार्केट बियरिश होता है ना तो ज़्यादा तेज़ी से गिरता है। कितना ईजिली मेरा टारगेट अचीव हो गया यहाँ पे। तो ये है बियरिश रेक्टेंगुलर पैटर्न के ब्रेकडाउन का ट्रेड का एग्जाम्पल।
अगर मार्केट ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन खुल जाता है तो मैं उसके लिए मूविंग एवरेज का यूज करता हूँ, क्योंकि मूविंग एवरेज एक डायनेमिक सपोर्ट और रेसिस्टेंस का काम करता है। अब मैं एग्जांपल देता हूँ आपको। जैसे आप देख सकते हो मार्केट अप ट्रेंड में है, मार्केट खुला, डाउन गया, मार्केट अप ट्रेंड में है तो मैं केवल, और मार्केट अगर अप ट्रेंड में है तो मैं केवल अप ट्रेंड का ही ट्रेड लूंगा, ठीक है। मूविंग एवरेज के नीचे गया, मुझे नीचे से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। मूविंग एवरेज के जैसे ही ऊपर क्लोज होगा मैं इसको लूंगा ट्रेड, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बाई कर लेता हूँ तो मेरा टारगेट यहाँ पे आगे करके अचीव हो जाता है। अगर मेरा स्टॉप लॉस एटीआर के हिसाब से होगा, यहाँ इधर कहीं होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ, दस बारह पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा और मेरा टारगेट अचीव हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पे ट्वेंटी ई एम ए पे ये सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे ये तोड़ा फिर वापस आ गया। ये तोड़ने के बाद मुझे डाउन ट्रेंड का ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि ट्वेंटी ई एम ए एक अच्छा सपोर्ट है। आप यहाँ पे लाइव मार्केट में भी देख सकते हो, यहाँ पे ट्वेंटी ई एम ए को तोड़ रहा है। बहुत लोग होंगे जो यहाँ पे डाउन ट्रेंड का ट्रेड ले रहे होंगे कि डबल टॉप बनाया है, यहाँ पे डाउन ट्रेंड का ट्रेड ले लेता हूँ, बट यहाँ पे डाउन ट्रेंड का ट्रेड नहीं लेना है। अगर ये नीचे जाता है, जैसे यहाँ देखो आप, यहाँ पे नीचे गया, एक कैंडल बड़ा सा बनाया, लोग सोचे होंगे कि यहाँ पे डाउन ट्रेंड का ट्रेड ले लेता हूँ, अच्छा चला जाएगा, बट यहाँ पे ट्रैप किया लोगों को, उसके बाद वापस ऊपर चला गया। इसलिए हमें वेट करना है कि वापस नीचे कितना भी नीचे चला जाए, क्योंकि मार्केट ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में है, तो मुझे डाउन ट्रेंड का ट्रेड लेना ही नहीं है, ठीक है। मार्केट नीचे जाएगा, ये ईएमए को तोड़ेगा, नीचे जाएगा, फिर अगर वापस ईएमए के ऊपर क्लोज करता है तो मैं बाइंग ट्रेंड में लूंगा ट्रेड, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये बढ़िया सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे तोड़ा, ट्रैप किया, वापस ऊपर गया, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया, और ये अप ट्रेंड में जाते जा रहा है। अब यहाँ पे आज लाइव मार्केट में अगर ये अप ट्रेंड, अगर ये ऊपर में यहाँ पे कैंडल क्लोज कर देता है, ग्रीन कैंडल जो दो तीन कैंडल कर बनाने के बाद कर देगा क्लोज, मुझे कंफर्म पता है, तो मैं यहाँ पे बाइंग ट्रेंड में ट्रेड लूंगा, ठीक है। ये हो गया ट्वेंटी ई एम ए मूविंग एवरेज जो मैं यूज करता हूँ।
तो पहला लेसन जो मैंने सीखा है यहाँ पे, जैसे मान लो मार्केट यहाँ पे ओपन होता है, गैप अप और गैप डाउन ओपन होता है, वहाँ पे मैं सोचूंगा कि यार यहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा गैप अप खुल गया है, गैप डाउन खुल गया, अब मुझे बाइंग अपॉर्चुनिटी कहाँ देखनी पड़ेगी। तो मैं वेट नहीं करता था प्राइस को सपोर्ट लेवल पे आने का, रेसिस्टेंस लेवल पे जाने का। मुझे लगता था कि यार प्राइस चल रही है यहीं पे, यहाँ पे बाई कर लेता हूँ। जैसे यहाँ प्राइस ऐसे ओपन हुई, मैं क्या करता था, इतना बड़ा मूव दे दिया तो मैं क्या करता था, मैं यहाँ पे बाई कर लेता था, ऊपर में ऑन द टॉप बाई करता था मैं। उसके बाद मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता था। उसके बाद आ, मुझे लगता था यार सेलिंग अपॉर्चुनिटी है, और ये जब नीचे आता था मैं यहाँ पे और, मतलब एकदम सबसे नीचे सेल करता था। मतलब मुझे कुछ पता नहीं था, कुछ आइडिया नहीं था सपोर्ट क्या होता है, रेसिस्टेंस क्या होता है। मैं टॉप पे बाई करता था और डाउन पे सेल करता था। फिर मुझे लगता था यार ये तो रिवर्स हो गया, मार्केट ऐसे यहाँ पे स्टॉप लॉस मेरा हिट कर गया। उसके बाद यहाँ दो तीन कैंडल बनाते थे, फिर मैं बाइंग साइड चला जाता था। मतलब मेरे पास कोई एक स्ट्रैटेजी नहीं था। मैं सुबह उठता था, मेरे पास कैपिटल मेरे पास अच्छी खासी थी, मेरे पास नॉलेज नहीं था। मैं सुबह उठता था, मैं ट्रेडिंग करने बैठता था, ट्रेडिंग करने मतलब ट्रेडिंग करने हैप्पीली बैठता था। जहाँ मर्जी करे वहाँ पर ले लेना, जहाँ मर्जी करे वहाँ पे सेल कर देना। जैसे यहाँ पे बाई कर लेना, यहाँ पे सेल कर लेना। ये क्या ट्रेंड है, ट्रेंड क्या है, अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है, किसी चीज़ का पता नहीं था मुझे। मुझे बस पता था कि बाई और सेल क्या होता है, कैसे बाई और सेल करना है, बस वही पता था मुझे। मुझे ये नहीं पता था कि सपोर्ट क्या होता है, रेसिस्टेंस क्या होता है, ट्रेंड क्या होता है, हायर हाई कि हायर लो क्या बनता है, ये सब इंडिकेटर्स क्या होते हैं, कुछ नहीं पता था मुझे। मैं सुबह उठता था, मार्केट ओपन हुआ, कहीं भी बाई कर लेना, कहीं भी सेल कर लेना, यही मेरा ट्रेडिंग होता था पहले। तो ये चीज़ मैंने सीखी है कि अगर मार्केट जा रहा है तो उसे जाने दो, लालच मत करो कि भाई अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी, निकल जाएगा। एक टाइम था मेरे पास जब मेरे पास कैपिटल नहीं था और मैंने ट्रेडिंग, मैंने पेपर ट्रेडिंग करता था तो मेरा अच्छा ट्रेडिंग चलता था। तो आपको अपॉर्चुनिटी मिलेंगी मार्केट में, मार्केट कभी ख़त्म नहीं होने वाला है, आपकी पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी लेकिन मार्केट कभी ख़त्म नहीं होगा। तो आप अपने अपॉर्चुनिटी का वेट करो। जब आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है ट्रेडिंग की, जब आपका सेटअप बनता है तभी आप ट्रेड करो। ये नहीं कि कहीं भी बाई कर लो, कहीं भी सेल कर लो। आप अपना एक सेटअप बना लो, एक स्ट्रैटेजी बना लो, उसके बाद उसके हिसाब से काम करो। मैंने वही किया, मैं कहीं भी बाई सेल करता था, जब मेरी कैपिटल ख़त्म हो गई तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार ये क्या किया मैंने। और उसी टाइम पे मैंने सीखा कि मैं गलती क्या कर रहा हूँ, और जो मैं गलती करता था उस मिस्टेक को मैंने चेंज किया। मैं यही गलती करता था कि मेरा पता ही नहीं था कि कहाँ बाई करना है, कहाँ सेल करना है। तो सबसे पहले मैंने उसको सुधारा, ये मिस्टेक मैंने सुधारा। मैं कहीं भी बाई सेल नहीं करता, मेरा एक डिमांड और सप्लाई जोन होता है, मैं सपोर्ट और रेसिस्टेंस जोन लगाता हूँ और वहीं पे बाई और सेल करता हूँ। चाहे बीच में कहीं पे मुझे मिल जाए कि यहाँ पे बाई ले लेता हूँ, यहाँ पे सौ पॉइंट ऊपर चले जाएंगे, नहीं, नहीं करना ये। मेरा लेवल अगर यहाँ पे है, मेरा सॉरी मेरा लेवल अगर यहाँ पे है,
ठीक है, मेरा लेवल अगर यहाँ पे है, ये लेवल है मेरा, अगर मार्केट गैप अप खुल जाए और इस लेवल पे नहीं आए तब तक मुझे बाई नहीं करना है। मार्केट अगर यहाँ आया, ठीक है, यहाँ पे मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगा, मैं बाई करूँगा with confidence, 200 quantity, 300 quantity, with confidence, कितना भी क्वांटिटी, बट मुझे कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि भाई ये ट्रेड मैंने लिया है वो सही है। अगर आप एक दो दिन प्रॉफिट कर भी लेते हो गलत ट्रेड से तो 10 दिन आप लॉस करोगे। तुक्के से जो चीज़ें होती है उससे कॉन्फिडेंस बूस्ट नहीं होता है, उससे बस आपको लगेगा ईगो बूस्ट होगा आपका, आपको लगेगा भाई मैं ही महान हूँ, लेकिन आपका जो कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा ना आपका ट्रेड से कि भाई यहाँ पे हैमर बनाया है, मेरा सपोर्ट है, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, दो तीन बार आपका स्टॉप लॉस हिट होगा तो आपको उतना बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि आप ज़्यादातर प्रॉफिट करोगे इससे और आपको विश्वास हो जाएगा फिर हैमर पे कि यार ये हैमर काम करता है, ये बुलिश इंगल्फिंग काम करता है। आप पहले दो तीन दिन ट्राई करोगे, आपको लॉस हो जाएगा, आप छोड़ दोगे, फिर दूसरे स्ट्रेटजी पे शिफ्ट हो जाओगे। तो सबसे पहले अपने ट्रेडिंग जर्नी में नॉलेज को, इन्फॉर्मेशन को लाओ, पहले पढ़ाई करो, पहले जानो कि सपोर्ट रेसिस्टेंस क्या होता है, इंडिकेटर्स क्या होते हैं, कौन सा कैंडल पर मुझे बाय करना है, ये सब करो, उसके बाद आप ट्रेडिंग स्टार्ट करो। तो ये रहा मेरा पहला मिस्टेक जो आपको भी चेंज करना चाहिए अगर आप ये करते हो तो, कि कहीं भी बाई और सेल कर लेना, ये चीज़ आपको चेंज करना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और एक नया ट्रेडर सबसे बड़ी यही गलती करता है कि वो कहीं भी बाई और सेल कर लेता है, उसको कुछ पता ही नहीं चलता है कि बाई कहाँ करना है, सेल करना कहाँ है। और मैंने भी यही किया था। तो आइए जानते हैं अब दूसरा मिस्टेक। तो मेरा जो दूसरा मिस्टेक था वो था कि मैं बहुत ज़्यादा इंडिकेटर यूज करता था। मतलब मैं यहाँ पे आता था, मैं यहाँ पे एवरेज टू रेंज भी यूज कर लेता था, मैं मूविंग एवरेज यूज कर लेता था, मैं एक और इंडिकेटर है विलियम्स एलिगेटर, ये भी यूज कर लेता था। और ये ऐसे दिखता था मेरा चार्ट, ऐसे भी नहीं दिखता था, इससे भी ख़राब दिखता था। इसका मैंने प्रीमियम भी ले रखा था, सुपर ट्रेंड यूज करता था, इतने सारे इंडिकेटर यूज करता था। अब आप बताओ यहाँ पे कि आप कहाँ बाई करोगे, कहाँ सेल करोगे, कुछ पता है आपको? कुछ पता है आपको? नहीं पता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे इंडिकेटर यूज किए हैं एक साथ, क्योंकि मैं एक ही चार्ट पे बहुत सारे इंडिकेटर यूज करता हूँ। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि इंडिकेटर काम नहीं करते, इंडिकेटर्स काम करते हैं, बट उनका एक पेयर्स होता है, हर इंडिकेटर एक, हर इंडिकेटर का एक पेयर होता है। अब जैसे मैं ई एम ए यूज कर रहा हूँ तो ई एम ए के साथ मैं दो ई एम ए यूज करता हूँ, two E M S, ten E M A, twenty E M A. मुझे पता है कि टेन ई एम ए कहाँ यूज करना है, मुझे ट्वेंटी ई एम ए कहाँ यूज करना है। प्राइस अगर टेन ई एम ए और ट्वेंटी ई एम ए के बीच में फ्लक्चुएट कर रहा है, मतलब वो साइडवेज मार्केट होने का चांस है। जब टेन ई एम ए के पास आएगा तो मैं सेल करूँगा, ट्वेंटी ई एम ए के पास आएगा तो मैं बाई करूँगा। ये मुझे ई एम ए के बारे में पता चला। अब मैं एलिगेटर यूज कर रहा हूँ तो केवल एलिगेटर यूज नहीं कर सकता हूँ मैं, एलिगेटर के साथ मुझे आर एस आई भी यूज करना पड़ेगा। अब जैसे सुपर ट्रेंड है, सुपर ट्रेंड केवल यूज नहीं कर सकता हूँ, सुपर ट्रेंड के साथ पी वी आई भी यूज करना पड़ेगा मुझे, पॉजिटिव वॉल्यूम इंडेक्स, तब मुझे पता चलेगा कि बाइंग है कि सेलिंग है। तो ये कॉम्बिनेशन आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और ये कैसे पता चलेगा, आप अगर बुक्स पढ़ोगे, वीडियोस देखोगे। मैंने सुपर ट्रेंड और पी वी आई का इंडिकेटर का स्ट्रैटेजी भी बता रखा है कि आप पाँच मिनट पे इंट्राडे पे कैसे कर सकते हो पी वी आई और सुपर ट्रेंड इंडिकेटर्स का यूज।
तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से इंडिकेटर का किस इंडिकेटर्स के साथ पेयर्स बनता है। ये नहीं कि आप किसी भी इंडिकेटर को किसी के साथ यूज करोगे तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे, आपको हमेशा लॉस ही होगा। अब जैसे एग्जांपल लेते हैं हम सुपर ट्रेंड का, ये सुपर ट्रेंड का, तो सुपर ट्रेंड में आपको क्या प्रॉब्लम्स होगी? आपको प्रॉब्लम्स होगा कि जैसे यहाँ पे तो आपने बाई कर लिया, यहाँ पे बाइंग सिग्नल आ गया, बाई कर लिया, बट आप देखो यहाँ पे सेल आया, ये देखो सेल का सिग्नल आया, यहाँ पे सेलिंग हुई नहीं हुई। आप यहाँ देखोगे दो तीन कैंडल बनाया, उसके बाद मार्केट स्टॉप लॉस आपका हिट करेगा। यहाँ पे बाइंग सिग्नल आया बट बाई हुआ नहीं हुआ, यहाँ पे बाइंग सिग्नल आया बाई हुआ नहीं हुआ, तो आप इसमें कंफ्यूज हो गए। फिर आपको लगेगा भाई सुपर ट्रेंड तो काम ही नहीं करता। तो सुपर ट्रेंड काम कैसे करेगा? सुपर ट्रेंड काम करेगा जब आप पॉजिटिव वॉल्यूम इंडेक्स इसके साथ यूज़ करोगे तब। ऐसा नहीं है ये फेल नहीं होगा, फेल होगा, बट पॉजिटिव वॉल्यूम इंडेक्स आपको यूज करना पड़ेगा। आप अगर इस स्ट्रैटेजी के बारे में नहीं जानते हो तो आप एक मेरा वीडियो है super trend plus PVI strategy, वो आप जा करके देख सकते हो, तो आपको पता चल जाएगा कि सुपर ट्रेंड का यूज कब करना है मुझे। तो ये देखो, ये चीज़ें होती हैं जो आपको सीखनी होती है आपके ट्रेडिंग जर्नी में कि आपको बहुत सारे इंडिकेटर यूज नहीं करना है एक साथ, आपको कौन सा इंडिकेटर के साथ कौन सा पेयर है वो यूज करना है। और बहुत सारे इंडिकेटर पे डिपेंडेंट मत रहो, ज़्यादातर प्राइस एक्शन पे डिपेंडेंट रहो। मैंने भी बहुत सारे इंडिकेटर यूज किए हैं बट दो तीन ही इंडिकेटर अच्छे से काम करते हैं और वो दो तीन इंडिकेटर्स का मैंने वीडियो बना रखा है। बाकी जो इंडिकेटर्स हैं वो इतना अच्छा काम नहीं करते हैं, वो लैगिंग इंडिकेटर्स होते हैं, वो उतना बेटर नहीं लगता मुझे। मैं प्राइस एक्शन पे ही डिपेंडेंट हूँ ज़्यादातर। मैं इंडिकेटर्स यूज करता हूँ दो तीन, लेकिन मैं ज़्यादातर प्राइस एक्शन पे काम करता हूँ। तो सबसे पहले आप अपने नॉलेज को बूस्ट करो, आप अपना प्राइस एक्शन जो चीज़ें होती है, सपोर्ट रेसिस्टेंस क्या होता है, इंडिकेटर्स के साथ ये भी यूज करो, प्राइस एक्शन भी यूज करो, तब आप ठीक रहोगे। लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा इंडिकेटर दो यूज़ करो, दो से ज़्यादा इंडिकेटर मत यूज़ करो। इन पेयर्स, आपको पेयर्स में यूज़ करना होगा दो इंडिकेटर्स। तो ये सेकंड ट्रेडिंग लेसन्स जो मैंने सीखे हैं अपने तीन साल के एक्सपीरियंस में। जो तीसरा ट्रेडिंग लेसन है वो है कि मैं बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करता था ट्रेड लेने के पहले। जैसे मैंने बताया कि मैं सपोर्ट रेसिस्टेंस ये सब कुछ नहीं जानता था, तो मैं क्या करता था, मैं कहीं भी बाय सेल करता था तो मुझे कन्फ्यूजन होता था कि भाई बाय कहाँ करना है, सेल कहाँ करना है, और बहुत ज़्यादा मैं ओवर थिंक करने लगता भाई ये मार्केट यहाँ से यहाँ तक गया क्यों। मुझे डेट, मैं ऑप्शन चेन भी देखता था, मैं इंडिकेटर्स भी यूज करता था, मैं प्राइस एक्शन भी यूज करता था, और मुझे पता भी नहीं था कि ये सब चीज़ें होती कैसे हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करने लगता था, रात रात को नींद नहीं आती थी मुझे, रात रात भर स्ट्रेटजी चेक करता था कि भाई ये कैसे काम करता है। तो मार्केट में अगर आप आओ ना तो माइंड को एकदम रिलैक्स करके आओ सबसे पहले, क्योंकि आप यहाँ पे बिजनेस कर रहे हो। अगर आप माइंड रिलैक्स करके नहीं आओगे तो आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाओगे। एंड ऑफ द डे आप लॉस ही करोगे। अब आप मुझे पता है यहाँ पे सपोर्ट है, ठीक है, तो मुझे ओवर थिंक करने की क्या ज़रूरत है। अगर मुझे पता है कि यहाँ पे सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे रेसिस्टेंस है, तो जब मार्केट यहाँ पे आएगा तो मैं बाई करूँगा, तब तक मैं गाने सुनूंगा, तब तक मैं मूवीज़ देखूँगा, मैं वेट करूँगा यहाँ पे कि यहाँ पे सपोर्ट पे आए, या मैं वेट करूँगा कि रेसिस्टेंस पे आए तब मैं सेल करूँगा, या रेसिस्टेंस को टूटने दो तब मैं बाई करूँगा। तो मैं पहले क्या करता था, पहले ओवर थिंक करता था, पहले दिन दिन भर मार्केट में बैठा रहता था और पूरा स्क्रीन देखते रहता था और हर मिनट पे ट्रेड लेता था। जैसे यहाँ पे सेलिंग आया, दो तीन कैंडल बना दिए, यहाँ पे यहाँ पे बाई कर लेता था, मार्केट ऊपर चला जाता था, स्टॉप लॉस हिट कर जाता था, दस में से दो ट्रेड चल जाते थे तो मुझे लगता था यार बढ़िया काम कर रहा है ये। तो ओवर थिंकिंग आपको नहीं करनी है, आपको एकदम रिलैक्स माइंडसेट से आना है, एकदम मतलब ब्लैंक आओ। आपको केवल सपोर्ट रेसिस्टेंस ये सब पता रहना चाहिए, आपको बस प्राइस एक्शन पता रहना चाहिए, आपको बस ट्रेडिंग का नॉलेज होना चाहिए, आउटर जो नॉलेज है वो सब डिलीट करके आओ, जो लाइफ में जो प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उसको हटा करके आओ, तभी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे। अगर कोई प्रॉब्लम्स चल रही है घर में या फिर कुछ और भी प्रॉब्लम चल रही है तो आप उस दिन ट्रेडिंग मत करो। आप उस दिन ट्रेडिंग करोगे तो ओवर थिंकिंग की वजह से आप लॉस करोगे, ओवर थिंकिंग की वजह से आप ओवर ट्रेडिंग करोगे। मैं एक एक दिन में सौ सौ ट्रेड लेता था, डेढ़ डेढ़ सौ ट्रेड लेता था, और मेरा जो ब्रोकरेज है वो आपका पर डे का पाँच हज़ार चार हज़ार रुपये हो जाते थे। तो आप समझ सकते हो कि मैं कितना ज़्यादा ओवर ट्रेडिंग करता था। ओवर ट्रेडिंग क्यों करता था? क्योंकि मेरा जो माइंड है वो रिलैक्स नहीं होता था। मैं बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करता था कि भाई मार्केट इतना ज़्यादा नीचे चला गया, अब मैं यहाँ पे बाई कर लेता हूँ, अब नहीं जाएगा नीचे, और वो और नीचे जाते रहता था और मैं वहाँ पे बाइंग करता था। जैसे मार्केट नीचे जा रहा है, मैं यहाँ पे और ऐड कर लिया क्वांटिटी कि भाई और ऐड कर लेता हूँ, नब्बे रुपये का कॉल है वो साठ रुपये आ चुका है, तो ये मुझे सस्ते में मिल रहा है, तो मुझे यहाँ पे बाई कर लेना चाहिए। और बाई करता था, मार्केट और नीचे जाता था, फिर और बाई करता था और मार्केट नीचे जाता था। और मेरा स्टॉप लॉस तो रहता ही नहीं था, पहले मैं स्टॉप लॉस लगाता ही नहीं था। मुझे लगता था भाई बहुत बढ़िया चलेगा मार्केट, आज तीन सौ पॉइंट गिरा है तो कल चार सौ पॉइंट ऊपर जाएगा मार्केट। ऐसे नहीं होता है। मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में है तो वो डाउन ट्रेंड में ही जाएगा, मार्केट अगर अप ट्रेंड में है तो अप ट्रेंड में ही जाएगा वो, चाहे कितना भी ऊपर हो मार्केट। तो ये सब चीज़ें जो मैंने सीखी हैं अपने ट्रेडिंग जर्नी में, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you so much guys.